Hi guys, कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। एंड आज की वीडियो है प्रोडक्ट रिव्यू पे। आज मैं आपके साथ रिव्यू करूंगी हेयर ड्रायर को, which is from Ikonic brand and इसका नाम है IKONIC professional Pro 2500 plus। क्या इसकी स्पेसिफिकेशंस हैं एंड कैसे इसकी परफॉर्मेंस है, ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। एंड इससे पहले मैंने आइकॉनिक हेयर स्ट्रेटनर का भी रिव्यू आपके साथ शेयर किया है। वीडियो का लिंक आपको आई बटन में एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों में मिल जाएगा, तो इस वीडियो को देख के आप उसे भी चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एक अच्छा हेयर स्ट्रेटनर ढूंढ रहे हैं तो आपके लिए वो काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है वीडियो। तो now without taking much time हम वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले मेक श्योर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें for such more informative videos. And now let's get started. So this is the hair straightener, black colour में है। अब हम इसकी देख लेते हैं क्या क्या इसकी स्पेसिफिकेशंस हैं, क्या क्या इसके फीचर्स हैं। तो सबसे पहले अगर आप यहाँ से देखोगे तो आपको एक LED display मिल रहा है। यहाँ पर लाइट ऑन होती है, जब आप इसकी हीट सेटिंग्स चेंज करते हैं तो लाइट भी डिफरेंट कलर की हो जाती है। मैं आपको बाद में ऑन करके दिखाऊंगी, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो तीन तरह के बटन्स आपको दिखाई देते हैं। First one is blue colour का गोल वाला एंड then दो आपको इस तरह से मिलते हैं। ये वाला मैं बाद में आपको बताऊंगी। सबसे पहले हम मिडल वन के बारे में बात करते हैं। तो ये है फ़ैन की स्पीड के लिए। आपको दो फ़ैन स्पीड मिलती है। सबसे पहले जब ये इस पोजीशन में होगा तो ये फ़ैन बंद होगा। Then आप इस तरह से पैरेलल कर देंगे तो आपकी लो स्पीड हो जाएगी एंड एक बार नीचे और प्रेस कर देंगे तो आपकी हाई स्पीड हो जाएगी। उसके बाद जो नीचे वाले बटन है ये आपके हीट के लिए होता है, हवा के जो टेम्परेचर है उसको मेंटेन करने के लिए। तो इस तरह से तीन सेटिंग्स मिलती हैं इसमें। सबसे पहले ठंडी हवा आएगी अगर इस तरह से आप प्रेस करेंगे, then बीच में आप करेंगे तो आपको गर्म हवा आएगी जिसकी टेम्परेचर कम होगा, और ऐसे करने के बाद थर्ड पोजीशन पे आपका हाई टेम्परेचर होगा इस तरह से एयर का, अगर आप इस पोजीशन में रखेंगे तो। इस तरह से आपको 3 हीट सेटिंग्स मिलती है और फैन में 2 स्पीड्स मिलती है। ये आपका कोल्ड सेटिंग बटन है। इस तरह से सेट कर देंगे ना जब आपकी गर्म हवा आ रही है और फैन की स्पीड जो चाहे आप कर सकते हैं। तो स्टाइलिंग करते हुए अगर आप इस ब्लू बटन को प्रेस कर देंगे तो एकदम से गर्म हवा की जगह ठंडी आने लगेगी और आपके हेयर सेट हो जाएंगे। जब आप इसे रिलीज़ कर देंगे तो उसके बाद वो दोबारा से गर्म आने लग जाएगी। तो इस तरह से ये बटन काम करता है, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर पीछे देखते हैं तो इस तरह की ये मैश लगी हुई है। इसके अंदर पीछे फ़ैन होता है जो सक्शन से एयर को अंदर खींचता है। इस तरीके से आप पीछे की तरफ घुमाएंगे अपनी तरफ तो ये ओपन हो जाएगा। तो अदर जो डिवाइसेस मैंने पहले यूज़ किए हैं ना उसके अंदर ये कवर नहीं होता था, तो एक दो बार हुआ है कि मेरे बाल इनके अंदर चले गए क्योंकि वो सक्शन पे बेस्ड होता है, हवा को अंदर खींचता है तो बाल भी अंदर खींच जाते हैं और डैमेज हो जाते हैं। बट इस केस में ऐसा नहीं होगा क्योंकि ये मैश है, एक प्रोटेक्टिव शीट की तरह काम करेगी और यहाँ पर आप उसे इस तरह से बंद कर देते हैं। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी। एंड because of इसमें हीट सेटिंग है, आप अगर अपने बालों को डैमेज नहीं पहुंचाना चाहते बट ब्लो ड्राई करना चाहते हो एंड वॉल्यूम देना चाहते हो अपने बालों को, तो ठंडी जो हवा है उससे भी हेयर ड्राई कर सकते हैं, आपको वो डिज़ायर्ड वॉल्यूम मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो इसमें इस तरह की ये दो नोज़ल्स आती हैं, अलग अलग साइजेस में आपको दो नोज़ल्स मिलेंगी एंड ये आप इसे यहाँ पर लगा सकते हैं। कुछ नहीं करना आपको, ऐसे करके और ऐसे दबाना है, टक की आवाज़ आएगी, that means कि ये इस पर फिक्स हो गया है। तो इससे होगा क्या कि आपकी जो एयर है उसको एक डायरेक्शन मिलेगी, कॉन्सेंट्रेटेड एयर एक डायरेक्शन में आएगी तो आप हेयर स्टाइलिंग ईजिली कर सकते हैं। तो ये इस तरह से काम करता है, ये जैसे भी घुमा के आपको जिस तरह भी करना है आप कर सकते हैं। तो yes, I think this is all about this part. And अब हम बात करते हैं इसकी कोड की। तो ये 3 मीटर कोड आपको मिलती है जो कि काफ़ी लंबी है एंड यहाँ पे आपको लूप मिलता है, इससे आप इसे हैंग कर सकते हैं। तो this is all about this thing. इसकी मोटर की पावर की बात करूँ तो मैं ये है 2200 से 2500 वोट तक काम करती है। एंड इसके अंदर एक और फीचर है, वो है ऑटो शट। जब एक हाई टेम्परेचर पर ये पहुंच जाएगा तो अपने आप ऑटो शट हो जाएगा, जिससे ये इसको डैमेज होने से बचाता है। एंड अदर देन that इसकी वारंटी आपको 1 ईयर की मिलती है। ये बुकलेट भी इसके साथ आती है जिसके अंदर पूरा डिटेल में सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, तो आप ये भी रेफ़र कर सकते हैं। So this is the booklet which comes with this thing. तो ये सारी चीज़ें थी इसके अंदर। अब मैं आपको एक बार इसे यूज़ करके दिखा देती हूँ। अगर मैं बताऊँ तो मैं किस लिए यूज़ करती हूँ इसको, because सर्दियों में क्या होता है बाल बहुत जल्दी नहीं सूखते हैं, तो स्पेशली उसके लिए तो वो ठंडी हवा वाला जो सेटिंग है वो बेस्ट है, आपके बाल डैमेज भी नहीं होंगे और इससे आपके बालों को वॉल्यूम भी मिलता है। तीन चीज़ें आपके बालों को ड्राई करने में हेल्प करेगा, बालों को वॉल्यूम देगा एंड आप इससे हेयर स्टाइलिंग भी कर सकते हैं, कर्ल्स वगैरह कर सकते हैं, इनवर्ड्स आउटवर्ड्स। तो इस तरह से ये आपका काम देता है। सो अब इसके बाद मैं आपको इसे ऑपरेट करके दिखा देती हूँ।
अभी मैंने अपने बालों को वॉश किया है और ये कम्प्लीटली वेट हैं और आप देख सकते हैं टेक्सचर कर्ली हैं। मैं यूज़ कर रही हूँ आइकॉनिक का ये हेयर ड्रायर। इसके अंदर जैसे मैंने आपको बोला था LED light है जो आप हीट सेटिंग जो करते हो उसके अकॉर्डिंग डिफरेंट कलर देती है। तो जब रूम टेम्परेचर पे आप करोगे तो रेड होगा और अगर वार्म पे करोगे तो इस तरह से ब्लू हो जाएगा। तो मैं अभी इसे गर्म वाली सेटिंग पे, फर्स्ट सेटिंग पे अपने बालों को एयर ड्राई करूँगी। तो इस हेयर ड्रायर को यूज़ करके आप अपने बालों को तो ड्राई कर ही सकते हैं, साथ में आपके बालों में वॉल्यूम भी ऐड हो जाता है। अगर मैं एफिशिएंसी की बात करूं तो कंपैरेटिवली I noticed कि बहुत जल्दी मेरे बाल ड्राई हो गए हैं and because of this nozzle, ये जो कॉन्सेंट्रेटेड नोज़ल है इसके कारण मेरे बाल मैनेज थे, बहुत ज़्यादा फ्रीजी और इस तरह से अनमैनेज्ड नहीं रहे।
अभी आप आगे देखेंगे तो आपको पता चलेगा किस तरह का लुक आता है जब मैंने इससे हेयर ड्राई किया है। एंड या अगर आपको उसी तरीके से नेचुरल लुक रखना है तो आप ऐसे भी रख सकते हैं। इसके बाद मैं आपको थोड़ा स्ट्रेट करके भी दिखाऊंगी यूजिंग this hair dryer कि मेरे बाल किस तरह से मैं स्ट्रेट कर सकती हूँ। उनमें वॉल्यूम भी रहेगा और स्ट्रेट भी हो जाएंगे, तो बड़ा नेचुरल सा लुक आता है। हेयर स्ट्रेटनर का एक अलग ही लुक आता है और हेयर ड्रायर से आपके डिफरेंट आता है। तो जैसा भी आप अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग चाहें डिफरेंट ओकेजन्स पे डिफरेंट लुक क्रिएट कर सकते हैं। तो यस, आप देख सकते हैं दोनों में कैसा डिफरेंस आ रहा है। तो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है ये। And yeah I highly recommend this product because ये वो हेयर स्ट्रेटनर है जो प्रोफेशनल्स यूज़ करते हैं, तो वर्थ इन्वेस्टिंग है। आप एक बार पैसे लगा के इस तरह का प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं जो आपकी आपको दोबारा सोचने की ज़रूरत नहीं है और लाइफ लॉन्ग आप उसे यूज़ कर सकते हैं। तो I am really liking this product and highly recommend to you guys. Ikonic का एक्सपीरियंस मेरे साथ काफ़ी अच्छा रहा है। जैसे मैंने आपको बताया हेयर स्ट्रेटनर भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा था इसका। तो yeah you can try this one.
This was all about today's video. I hope you find it helpful. अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को for such more informative videos. And मैं आपसे मिलती हूँ बहुत जल्दी in the next one. Till then take care, bye bye.